हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब? फ्रेंड्स, आज मैंने केक बनाया है। ये देखिए, बॉक्स में कटिंग करके भी रख दिया मैंने और ये थोड़ी सी लाइटिंग हमने करी थी घर में, क्रिसमस का टाइम है तो लाइटिंग भी करी है हमने और मैंने क्रिसमस ट्री भी डेकोरेट किया है, वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ पर ये देखिए, हमने क्रिसमस ट्री डेकोरेट किया हुआ है। इसकी अलग से मेरी वीडियो आप जाकर देख सकते हैं। और ये नाइट का सीन है, दिखा रही हूँ मैं आपको। तो चलिए हम अब केक रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो मैंने बनाया है एक कप सूजी से केक और यहाँ पे पहले हम ले लेंगे कोई भी एक बाउल और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ एक कप सूजी। ये बारीक वाली सूजी है, अगर आपके पास ना हो तो मिक्सी में आप डाल के उसको एक बार ग्राइंड कर लीजिए, पतली हो जाती है बिल्कुल। और आप एक मेज़रमेंट सेट कर लीजिए, जिस मेज़रमेंट से आप सूजी ले रहे हैं उसी मेज़रमेंट से आगे के इंग्रेडिएंट आप डालेंगे। तो यहाँ पर उसी कप में मैंने ले लिया है मिल्क। ये रूम टेम्परेचर पर है, ना ठंडा है ना गर्म है। तो मेज़रमेंट का ही सबसे ज़्यादा रोल होता है केक बनाने में, जो हमारा केक अच्छा बनता है। तो यहाँ पर मैं थोड़ा थोड़ा करके दूध ऐड कर रही हूँ इसमें, जितनी जितनी रिक्वायरमेंट होगी हम डालते रहेंगे। तो यहाँ पर मैंने और डाल लिया क्योंकि काफ़ी गाढ़ा लग रहा था, तो मैंने इसको अच्छे से मिक्स करना है सूजी को। यहाँ पे फेंट लेंगे सूजी को और इतना मिल्क हमने डाल दिया कि ये सूजी जो है पूरी इसके अंदर भीग गई है और इसको हम 15-20 मिनट रख देंगे। आप चाहे तो आधा घंटा रखिए, 15 मिनट बहुत ज़रूरी है ताकि ये सूजी जो है सारा दूध पी ले और ये फूल जाए। तो यहाँ पे मेरे को आधा घंटा हो गया, चेक कर लेते हैं। ये देखिए सूजी ने जो है सारा जो मिल्क है सॉक कर लिया है और अब हम इसको अच्छे से फेंटेंगे। आप किसी स्पून से या हैंड विस्क से आप इसको फेंट लें अच्छे से और ये एक स्मूथ सा बैटर बन जाएगा। तो यहाँ पे स्मूथ सा बैटर बन चुका है और अब मैं डाल रही हूँ इसमें आधा कप मैदा। तो ये जो मेज़रमेंट मैंने लिया था ये उसका आधा कप है, ये दूसरा कप है मेरे पास। देखने में ये फुल लग रहा है लेकिन जो मेज़रमेंट में ये हाफ कप है, तो उसमें से भी मैं थोड़ा थोड़ा करके इसमें डालूँगी। यहाँ पे मैंने आधा ही डाला है अभी ताकि लम्स ना पड़े। पहले थोड़ा सा अच्छे से इसमें मिक्स कर लें इसको और फिर बाकी का भी हम इसी तरह डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे इसमें। बस लम्स का ही हमें ध्यान रखना है, कोई लम्स ना पड़े। तो मैं विस्क से इसको कर रही हूँ तो अच्छे से ये फेंट लेंगे हम। अभी भी ये काफ़ी गाढ़ा है, डो की तरह थिक है बहुत ज़्यादा। तो हम जो बचा हुआ दूध है वो हम इसमें ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा मिल्क और ऐड कर लिया है, लेकिन अभी भी ये काफ़ी गाढ़ा है। लेकिन पहले मैं इतना इसको फेंट लूँगी ताकि जो लम्स है पूरी तरह से निकल जाए। बचा हुआ दूध डाल देंगे इसमें। देखिए एक कप सूजी थी और एक ही कप मैंने मिल्क का यूज़ करा। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ इसमें तीन चौथाई कप चीनी। तो शुगर का ध्यान रखें और मैंने उसको पीसा भी नहीं है एज इट इज़ डाल दिया। तीन चौथाई कप हमने डाल दी इसमें चीनी। तो इसका जो पानी छोड़ेगी ये चीनी तो क्योंकि मेल्ट हो जाएगी तो ये बैटर और पतला हो जाएगा। अब हम इसमें डाल रहे हैं एक तिहाई रिफाइंड ऑयल। तो कोई भी रिफाइंड ऑयल ले सकते हैं आप, चाहे तो बटर का यूज़ कर लीजिए, बस उसमें स्मेल नहीं होनी चाहिए रिफाइंड ऑयल में, इस चीज़ का आप खास ध्यान रखें। तो यहाँ पर देखिए इसको मिक्स करेंगे हल्के हाथों से तो ये काफ़ी अच्छे से बैटर बन जाएगा। तो ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी, रिबन कंसिस्टेंसी हो गई है। पहले गाढ़ा लग रहा था तो अब हम इसमें डाल देंगे वनीला एसेंस डाल दीजिए। मेरे पास वनीला एसेंस नहीं है तो मैं इलायची एसेंस डाल रही हूँ, लेकिन वो भी एक दो बूंद डालूँगी, आपके पास ना हो तो स्किप कर दीजिए। तो यहाँ पर इसको अच्छे से हम फिर से फेंट लेंगे। ये कंसिस्टेंसी बनकर हमारी बिल्कुल अच्छी रेडी हो गई है। पहले काफ़ी गाढ़ा लग रहा था बैटर। तो अब हम कर लेंगे केक टीन रेडी। तो इसको चारों साइड से हम ग्रीस कर लेंगे। तो अगर आप के पास बटर पेपर ना हो तो आप थोड़ा सा मैदा डस्ट कीजिए और उसको चारों साइड फैलाइए और बाकी का निकाल दीजिए एक्स्ट्रा। तो मेरे पास बटर पेपर पड़ा था, इसलिए मैंने नीचे की साइड लगा दिया, साइडों में मैंने इसको ग्रीस कर लिया। तो यहाँ पर पहले हमने गैस पर ही कढ़ाई रख दी है ताकि हम इसको प्री हीट कर लें। यहाँ पर मैं आपको दो तरह से दिखाती हूँ जाली रखना। ये मेरे पास कुकर की जाली थी, इसकी हाइट बहुत कम है, इसलिए मैंने उसको रखा और इसको अगर मैं रख रही हूँ तो इसका लेवल काफ़ी ऊपर जा रहा है, इसलिए मैं इसको रहने दूँगी क्योंकि कढ़ाई जो है बहुत गहरी नहीं है तो ये वाला जो है इसके अंदर बिल्कुल सेट जाएगा। तो मैंने इसको रख लिया और ये यहाँ पर मैंने ये नमक पहले भी यूज़ करा हुआ है केक बेक करने के लिए तो वही नमक मैंने ले लिया। नमक आप चाहें तो ना भी रखें, स्किप कर सकते हैं। नमक से थोड़ा स्लो बेकिंग होती है, इसलिए मैं डाल देती हूँ, अदरवाइज स्किप कर सकते हैं। तो इसको प्री हीट होने के लिए हम रख देंगे आठ दस मिनट के लिए। तो अब हम डालेंगे इसके अंदर बेकिंग पाउडर। इस चीज़ का ध्यान रखिए बेकिंग पाउडर का कि ये हमने सिर्फ डेढ़ चम्मच डालना है। डेढ़ टीस्पून आप बेकिंग पाउडर का यूज़ कीजिए और आधा चम्मच मैं डाल रही हूँ वही वाले चम्मच से हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा। तो बेकिंग सोडा जो है वो कम डालना है क्योंकि हमने केक को बेक करना है तो बेकिंग पाउडर ही ज़्यादा जाएगा उसमें। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ टूटी फ्रूटी, मेरे पास पड़ी है इसलिए मैं डाल देती हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर ड्राई फ्रूट का यूज़ कर सकते हैं या दूसरे फ्रूट यूज़ कर सकते हैं जो आप लाइक करते हैं। तो आज मैं टूटी फ्रूटी से बना रही हूँ। तो यहाँ पर हमने इसके अंदर इसको मिक्स कर दिया है। ये सारी चीज़ें बिल्कुल लास्ट मोमेंट पे डालेंगे बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा, क्योंकि ये फूलना शुरू हो जाएगा बैटर। तो सारी चीज़ें इसीलिए पहले हमें रेडी करके रखनी होती है। तो अब हम इसको केक टिन में सारा पोर कर देंगे, अच्छे से निकाल दिया हमने। आप इसको स्पैचुला से हल्के हाथों से ही इसको मिक्स करके डालें। तो थोड़ा सा टैप कर लेंगे और ऊपर से गार्निश कर देंगे वापस से टूटी फ्रूटी।
तो यहाँ पर ये देखिए हमारा जो बैटर है पूरी तरह रेडी हो गया और इधर जो हमने कढ़ाई रखी थी ये भी अच्छे से गर्म हो चुकी है। तो हमें किसी Oven का यूज़ नहीं करना पड़ा, हमें कोई एग नहीं यूज़ करा, हमने curd नहीं यूज़ करा। तो without curd egg Oven के हम ये केक बना रहे हैं। तो केक को हमने रख दिया। यहाँ पे 40 मिनट्स के लिए मैं इसको बेक करूँगी। और ध्यान रखिए कि जिससे आप कवर करें, स्टीम बिल्कुल बाहर नहीं आनी चाहिए, अच्छे से इतना ज़्यादा कवर होना चाहिए। 40 मिनट्स हो गए हैं और ये देखिए हमने केक को चेक कर लेते हैं यहाँ पर। पूरा फूल चुका है। मैं नाइफ की हेल्प से ही इसके अंदर डाल रही हूँ। ये देखिए बिल्कुल क्लीन होकर बाहर आ रही है। सेंटर में मैंने डाला तब भी क्लीन है। तो बीच में इसको ना खोले, अदरवाइज़ केक जो है सेंटर से बैठ जाएगा। ये देखिए नाइफ कितना क्लीन निकल कर बाहर आ रहा है। आप चाहे तो टूथपिक यूज कर सकते हैं। तो केक हमारा रेडी हो गया है और यहाँ पे हम कर लेते हैं इसको डीमोल्ड। और यहाँ पे कोई भी आप प्लेट ले लीजिए डीमोल्ड करने के लिए। और इसमें हम रखेंगे केक। ये तो मैं सिर्फ दिखाने के लिए कर रही थी। देखिए कितना प्यारा गोल्डन कलर आया है, एकदम सुनहरे कलर आया है, जो पता लग रहा है कि हाँ केक अच्छे से बेक हुआ है। तो अब बेक तो हो गया, अब इसको हम डिमोल्ड करेंगे किस तरीके से, ये देखिए आप। इसके ऊपर उल्टी करके रख देंगे हम प्लेट और इसको ऐसा पकड़ेंगे कि ये इसको एकदम पलट देंगे इसके अंदर। यहाँ पे मैंने पलट दिया और ये देखिए ये जो इसके ऊपर निशान नजर आ रहे हैं, ये मैंने पहले केक बेक करा था तो वो जाली रखी थी, उसी का निशान इस पे परमानेंट ही बढ़ गया है। तो चलिए ये देखिए कितना क्लीन निकल कर बाहर आया है और ये थोड़ा सा लगा हुआ है, मैंने नाइफ का यूज नहीं करा इस वजह से आराम से निकल आया ये केक। और ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कितना सुनहरी कलर आया है, पूरा चारों साइड से अच्छे से बेक हुआ है, ऊपर से भी और साइड से भी और नीचे से भी। आपको मैं दिखाती हूँ। ये हटा देंगे हम इसके ऊपर से बटर पेपर। वाह, बहुत आसानी से निकल आता है ये बटर पेपर अगर आपने लगाया तो। ये देखिए जालीदार बना है ये केक। केक को पलटी कर लिए, चलो अब कट कर लेते हैं। वाह, जैसी नाइफ डाला एकदम सॉफ्ट जा रहा है इसके अंदर नाइफ, मतलब मेरे को जरा सा भी जोर नहीं लगाना पड़ा कि इतना ये स्पॉन्जी बना है, इतना जालीदार और स्पॉन्जी है कि मतलब अच्छा लगा मेरे को खुद को कि ये केक इतना अच्छा बना है। तो आप इस तरह से घर पर बना सकते हैं, सिंपल इंग्रेडिएंट है। ये देखिए कितना स्पॉन्जी, जैसे ही मैं इसको दबा रही हूँ वापस अपनी शेप में ये आ जा रहा है। और ये देखिए कट करा मैंने इसको तो ये देखिए कितना जालीदार है ये केक। तो घर में पड़े इंग्रेडिएंट से आप एकदम बाजार वाला केक बना सकते हैं। एक पीस मैं आपको और कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए है ना एकदम मार्केट वाला केक और टेम्पटिंग। तो इतना महँगा केक मार्केट से क्यों लाना, तो आप घर पर ही ट्राई कर सकते हैं। ये देखिए स्पॉन्जी बना है बिल्कुल। I hope आपको ये केक की रेसिपी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको कैसा लगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye.